नमस्कार मेरे प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel physics math lecturer में और मैं हूं लवकुश मिश्रा। तो आज के इस वीडियो को शुरू करने से पहले आप इस वीडियो को फटाफट लाइक कर लीजिए और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर नाइन्थ से लेकर ट्वेल्व तक की फिजिक्स मैथ अपलोड की जाती है, उसके सारे सिलेबस अपलोड किए जाते हैं। तो आज की क्लास को शुरू करते हैं। आज के इस वीडियो में हम लोग विद्युत धारा आई तथा अनुगमन वेग बीडी में संबंध का सूत्र सिद्ध करेंगे। तो इसमें देखिए, मैंने यहाँ पर एक चालक बनाया है। इस चालक का एरिया हम मान लेते हैं कि ए है, ठीक है ना। ये जो चालक आप देख रहे हैं पी क्यू आर एस एक चालक है और इस चालक का ये जो भाग है ये अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल है, यानी जो इलेक्ट्रॉन होंगे इसी से गुजर, यहीं से गुजरेंगे, ठीक है ना। और इस चालक के, चालक से हम एक सेल जोड़े हुए हैं। इस सेल का धन सिरा चालक के पहले सिरे से जोड़ा गया है और सेल का दूसरा सिरा चालक के दूसरे सिरे से जोड़ा गया है। अब जैसे ही आप इसे विभवांतर देंगे ना, तो इलेक्ट्रॉन हमेशा चालकों में उपस्थित होते हैं, हर जगह इलेक्ट्रॉन में उपस्थित होते हैं, मुक्त इलेक्ट्रॉन। और ये देखिए सेल का जो ऋण सिरा है, इलेक्ट्रॉन अगर यहाँ पे, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन होंगे तो इस इलेक्ट्रॉन को क्या करेगा, प्रतिकर्षित करेगा, यानी इस ये ऋण है और इलेक्ट्रॉन पर भी ऋण आवेश होता है, तो ये जो है ये चिन्ह इसको इलेक्ट्रॉन को प्रतिकर्षित करेगा और इलेक्ट्रॉन भागेगा। ये दुम दबा के भागेगा किधर, धन की ओर, यानी इलेक्ट्रॉन जाएगा ऋण से धन की ओर। तो विद्युत धारा हमेशा इलेक्ट्रॉन के विपरीत दिशा में धन से चलेगा ऋण की ओर, यानी हमारा जो विद्युत धारा होगा धन से ऋण और इलेक्ट्रॉन ऋण से धन। ऋण से धन क्यों जा रहा है अभी मैंने बता दिया, क्योंकि सेल का जो ऋण सिरा है इलेक्ट्रॉन को करता है प्रतिकर्षित। अब देखिए जो चालक का जो तार है उसे, उसकी लंबाई मैंने मान लिया है एल, ठीक है। चालक का तार की लंबाई एल है और ये धन सिरा ये ऋण सिरा। अब देखिए यहाँ पर, यहाँ पर देखिए मेरे प्यारे बच्चों, मैंने यहाँ पे क्या क्या माना है, इस चीज़ को फॉलो करिए। माना टी समय में क्यू, माना टी समय पर प्लस क्यू आवेश परिच्छेदक पी क्यू से गुजरता है, यानी ये परिच्छेदक है और क्यू आवेश यहीं से टी समय में इस तरीके से गुजरता है, ऐसे गुजरेगा क्योंकि जो आवेश है, आवेश क्या है, इलेक्ट्रॉन है, और इलेक्ट्रॉन किधर से किधर जाता है, ऋण से धन की ओर। तो इस तरीके से टी सेकेंड में पी एरिया से इलेक्ट्रॉन गुजरेगा।
विद्युत धारा आई बराबर क्यू अपान टी, ये सूत्र आप जानते हैं, इसे हम समीकरण नाम दे रहे हैं एक। अब आगे देखिए, आगे देखिए, माना चालक के एकांक आयतन में इलेक्ट्रॉन की संख्या, यानी अगर हम एक, ठीक है, एकांक आयतन, एकांक आयतन का मतलब है कि अगर हम एक मिलीमीटर स्क्वायर एरिया का तार ले लें तो उसमें यन इलेक्ट्रॉन उपस्थित हैं, उसमें यन इलेक्ट्रॉन उपस्थित हैं और जैसे ये यन इलेक्ट्रॉन टी समय बाद गुजरेंगे यहाँ से, ठीक है ना, यन इलेक्ट्रॉन कितने समय बाद गुजरेंगे, टी समय। तो इसमें देखो मैंने मान लिया है, यहाँ पे, यहाँ पे माना है कि यन इलेक्ट्रॉन, एकांक आयतन में इलेक्ट्रॉन की संख्या यन है। इलेक्ट्रॉन द्वारा टी समय में चली गई दूरी, ठीक है, इलेक्ट्रॉन द्वारा टी समय में चली गई दूरी, तो आप एक सूत्र जानते हैं, इलेक्ट्रॉन टी समय में कितना दूरी तय करेगा। मैंने टोटल डिस्टेंस क्या लिया है, टोटल डिस्टेंस आप देख रहे हैं, इलेक्ट्रॉन कितनी दूरी तक जाएगा, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक की जो मैंने चालक तार लिया है वो है स्मॉल यल, तो इलेक्ट्रॉन यहाँ से यहाँ तक जाएगा, कितनी दूरी तय करेगा, स्मॉल यल दूरी। परिच्छेदक तार ए में, यानी एरिया ए है, इलेक्ट्रॉनों की संख्या एन है और दूरी एन है यल। अब देखिए वेग बराबर विस्थापन या दूरी बटे समय, तिर्यक गुणा कर देंगे तो यहाँ से दूरी बराबर मिल जाएगा वेग गुणे समय, इसे हम समीकरण दो नाम देंगे। चली गई दूरी यानी दूरी, दूरी बराबर वेग गुणे समय को हम क्या लिख दिए, चली गई दूरी। किसके द्वारा चली गई, इलेक्ट्रॉन द्वारा। इलेक्ट्रॉन द्वारा कितनी दूरी चल रहे हैं, स्मॉल एल। अनुगमन वेग, वेग के स्थान पे हम अनुगमन वेग लिख दिए क्योंकि जो इलेक्ट्रॉन है वो अनुगमन वेग से चलता है। गुणे समय टी, अनुगमन वेग को वी डी गुणे टी। अब आगे देखिए, आगे हमारा ये है, आगे लिखा है पी क्यू आर एस का आयतन बराबर परिच्छेदक का क्षेत्रफल गुणे वी डी गुणे टी। यानी अगर आयतन निकालना है तो आयतन में एरिया भी होता है और दूरी को हमने यहाँ से ले लिया, यानी थ्री डायमेंशन होता है। आयतन का मतलब है कि लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई, तो लंबाई गुणे चौड़ाई को एरिया नाम दे दिया और दूरी में यहाँ पे क्या है देख रहे हैं ना, दूरी में रख दिए हम V into V D into T, ठीक है ना। तो परिच्छेदक का ये आयतन बराबर इसमें दो हो गया लंबाई चौड़ाई और दूरी के स्थान पे ये लिख दिया वी डी इंटू टी। अब आगे देखिए, आगे इसमें दिया गया है यहाँ पर माना परिच्छेदक का क्षेत्रफल ए, यानी जो हमने अभी दिखाया था आपको, जो परिच्छेदक यहाँ बनाया था, ये, ये जो एरिया है ना, बेलन जैसा होता है, तो इसका एरिया मैंने क्या माना है, ए माना है। एक एक चीज़ बराबर देखते जाइए। अभी तक आप वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक कर लीजिए, और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। आगे देखिए, पी क्यू आर एस का आयतन बराबर ए गुणे वी डी गुणे टी, यानी इसी को मैंने यहाँ पे ए रखा तो ये हमारा मिल गया। फिर देखिए पी क्यू आर एस आयतन में कुल इलेक्ट्रॉन बराबर कुल इलेक्ट्रॉन, इसी में इलेक्ट्रॉनों की संख्या गुणा करेंगे N A V D into T. Next देखिए, अतः पी क्यू आर एस में उपस्थित सभी इलेक्ट्रॉन का कुल आवेश क्यू, यानी पी क्यू आर एस में कितने इलेक्ट्रॉन गुजरेंगे, क्यू। तो क्यू बराबर माइनस ई, माइनस ई क्यों रखा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन गुजर रहे हैं। ई की value one point six into ten power minus ninety coulomb होता है। एन इलेक्ट्रॉनों की संख्या, ए परिच्छेदक का क्षेत्रफल, वी डी अनुगमन में टी हो गया। फिर आप जानते हैं एक सूत्र आपने पढ़ा है। अब देखिए ये जो समीकरण तीन है ना, क्यू की वैल्यू हम समीकरण एक में रखेंगे। समीकरण एक में क्यू का मान रखने पर समीकरण एक क्या था हमारा, आई बराबर क्यू अपान टी। देखिए अभी आई बराबर क्यू अपान टी, क्यू का मान ये रखोगे ना तो minus E N A V D by T, T से टी क्या हो जाएगा, कैंसिल। देखो यहाँ से मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ से ये मैंने क्या किया, क्यू का मान ये, ये क्यू का मान जो ये मिला हुआ है इसको मैंने समीकरण एक में रखा। समीकरण एक में मैंने बताया था आई बराबर क्यू अपान टी, तो ये क्यू का मान यहाँ पे क्यू के स्थान पे रखोगे तो ये हो जाएगा टी से टी कैंसिल, ये बच गया, और माइनस हटाकर हम आई बराबर यानी ये वी डी रख देते हैं। तो यही है हमारा वैद्युत धारा एवं अनुगमन वेग के सूत्र को सिद्ध करना। इस तरीके से अगर एग्जाम में आ जाएगा तो आप सिद्ध कर सकते हैं। अगर क्वेश्चन में प्रयोग आ जाए तो आप सूत्र को याद रखिएगा। तब तक के लिए नमस्कार।